Hello friends, welcome back to my another new video. आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Bihar DLRS land record and survey Amin 2022 का जो वैकेंसी आया है, मैं एक, एक इसके लिए एक अलग सा वीडियो बना के एक दिन पहले पोस्ट कर चुका हूं। अगर आप अब तक नहीं देखे हो तो आप जाके देख सकते हो। उस, उस पोस्ट में आपको मैं फुल डिटेल में बताया था, लेकिन सारे जो डिटेल में बताने से ये वीडियो पूरा लंबा हो, जा, हो जाता है, इसीलिए मैं बता दिया था उस वीडियो में कि क्या क्या ज़रूरत होता है। लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट मुझे कमेंट बॉक्स में भी पूछे थे कि क्या इसका मार्क कितना होगा इस जॉब को अप्लाई करने के लिए, इसलिए मैंने सोचा कि एक अलग से वीडियो बना दे, देने से आपके मन में जो जो डाउट की है, इस जो ये वैकेंसी है उसके रिलेटेड जो जो डाउट है आपका डाउट पूरा क्लियर हो जाए, इसलिए मैंने सोचा कि अलग से वीडियो बना देता हूँ। इसलिए मैं बोलता हूँ वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, आपके मन में कुछ भी डाउट नहीं रहेगा और कुछ डाउट रह जाता है तो फिर से मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपका जरूर रिप्लाई दूंगा। बिना कोई देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। इधर आप देख सकते हो जो क्लर्क लिखा लिखा है ना, क्लर्क में आपको बताया गया कि for apply this job you must have pass out from graduate और प्लस थ्री। जो प्लस थ्री से अगर आप ग्रेजुएट मतलब पास आउट हो चुके होगे तो क्लर्क में आपको ग्रेजुएशन जरूरी होता है क्वालिफिकेशन के लिए। और this there is no any exam for the selection of candidate. Comment में मुझे बहुत सारे कैंडिडेट पूछे थे भी कैसे इसका इसका जॉब को सिलेक्शन कैसे किया जाएगा। इधर आपको कोई भी एग्जाम देखने के लिए नहीं मिलेगा और जो सिलेक्शन प्रोसेस में मैं आपको फुल डिटेल में बताने वाला वाला हूँ। The candidate are selected by the percentage based, मतलब आपका जो परसेंटेज बेस्ड है आपको क्वालिफिकेशन में आपको अप्लाई जो करे हो आपको क्वालिफाई कर दिया जाएगा। इधर आप देख सकते हो टेंथ से आपको टेंथ से आपका जो मार्क कैसा आपका क्वालिफाई किया जाएगा। टेंथ क्लास पास आउट हो चुके हो गए तो आपका जो टेंथ मार्कशीट है ना उधर से आपका दस दस परसेंट लिया जाएगा। और ट्वेल्थ पास आउट हो चुके जो हो चुके होंगे तो उधर से आपका जो ट्वेल्थ का रिजल्ट से पंद्रह परसेंट आपका क्वालिफिकेशन मार्क लिया जाएगा। अगर ग्रेजुएशन जो ग्रेजुएशन पास आउट हुए हो ना, ग्रेजुएशन से आपका सेवेंटी परसेंट मतलब ग्रेजुएशन से ज़्यादा आपका परसेंट लेके आपका क्वालिफिकेशन होगा। और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट या पीजी किए होगे तो उधर से आपको फाइव परसेंट का आपका मार्क लेके टोटल आपको क्वालिफाई कर क्वालिफाई मतलब आपका कैसे हिसाब करा जाएगा। इधर आप देख सकते हो टोटल मिला के ये सत्तर या ये दोनों मिला के तीस हो गया, मतलब टोटल हंड्रेड परसेंट से आपका क्वालिफाई करके आपका जितना मार्क आएगा उसके हिसाब से आपको इस जॉब के लिए अप्लाई हो या नहीं उधर आपको बता दिया जाएगा। नेक्स्ट आता है revenue clerk officer. Revenue clerk officer में इधर आपको ग्रेजुएशन में क्या, एजुकेशन में आपको क्या मांगा गया है कि diploma in civil engineering with two year experience. बहुत सारे कैंडिडेट भी पूछे थे कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट किधर सुना, वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, जो भी हो आपका हो, इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। इधर आपको बताया गया कि डिप्लोमा भी आपको जरूरी है, डिप्लोमा भी जरूरी है। इधर आपको टेंथ से टेन परसेंट लिया जाएगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से भी ट्वेंटी परसेंट लिया जाएगा और डिप्लोमा से सेवेंटी परसेंट, टोटल मिला कर हंड्रेड परसेंट आपका होगा।
इधर आपको बोलते हैं कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का भी मायने रखता है, क्योंकि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से इधर आपको 20% आपका उधर से भी लिया जाएगा। अमीन, अमीन के लिए जो ज़्यादा कैंडिडेट एक्साइटेड रहते हैं, अमीन के लिए बता दूं आपको उधर डिप्लोमा आपको चाहिए होगा, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग चाहिए होगा। पहले पहले 2021 और 20 में जो, जो अमीन के लिए प्लस टू पास आउट होना जरूरी था, लेकिन इस बार जो पोस्ट निकला है ये डिप्लोमा मांगा है, डिप्लोमा मांगा है, बदल दिया गया है, मतलब बदल दिया गया है एजुकेशन को। और जो टेंथ में, टेंथ में आपको टेन परसेंट लिया जाएगा और आईटीआई या डिप्लोमा किए होगे तो उधर से आपका नाइन्टी परसेंट लिया जाएगा। टोटल मिला के आप जानोगे, मैं पहले जैसा बताया था ऐसे भी इधर आपको सिलेक्ट किया जाएगा। और सेटलमेंट ऑफिसर, सेटलमेंट ऑफिसर में आपको एजुकेशन आपको क्या मांगा गया है उधर, बी या BTech in civil engineering with two year experience. Experience भी आपको जरूरी होना चाहिए, क्योंकि बिना कोई एक्सपीरियंस से आपको उधर जॉब के लिए अप्लाई करने ही नहीं दिया जाएगा। इसके लिए आपको एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है। टेंथ इधर आपको क्वालिफिकेशन किया, टेंथ पास आउट हो गए, हो चुके होंगे तो उधर आपका टेन, टेन परसेंट उधर से आपका लिया जाएगा, और जो पास आउट प्लस टू से हुए तो उधर से आपका पंद्रह परसेंट लिया जाएगा, और बी या बीटेक किए होगी तो उधर से आपका फिफ्टी परसेंट लिया जाएगा, और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से आपका पच्चीस परसेंट लिया जाएगा। टोटल मिला के आपको इधर, उधर से आपको टोटल मिला के आपका सिलेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए इधर आपको बोल, मैं बोल देता, बोल देना चाहता हूँ कि एक्सपीरियंस में जो 25 या 10-15 इतना मिलता है, इधर आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मायने रखता है, इसलिए इसको नेग्लेक्ट करना नहीं चाहिए। एक्सपीरियंस है आपका, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी चाहिए होता है। इतना इस वीडियो में, और इस वीडियो में आपको थोड़ा भी हेल्पफुल हुआ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं वीडियो के नीचे टेलीग्राम चैनल में इस पीडीएफ का भी लिंक अपलोड कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होके इस पीडीएफ को आप डाउनलोड भी कर सकते हो। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।